आप सभी देशवासियों को आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने पर बहुत बहुत बधाई। आज़ादी का 75 साल को हम लोग आज़ादी के अमृत महोत्सव के नाम से मना रहे हैं। तो इस वीडियो में हम अपनी देश के आज़ाद होने के बाद जितनी भी महत्वपूर्ण घटनाएँ घटी हैं, उन महत्वपूर्ण घटनाओं को क्रमवार यहाँ पर हम लोग देखेंगे। चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा भारत आज़ाद हुआ। यहाँ से ये घटना स्टार्ट होती है। उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा को पहली बार नेहरू ने तिरंगा सौंपा। देश की आज़ादी से 22 दिन पहले 22 जुलाई 1947 को दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में संविधान सभा की बैठक हुई। जवाहरलाल नेहरू ने तिरंगे को राष्ट्रध्वज के रूप में अपनाने का प्रस्ताव रखा, जो कि स्वीकार कर लिया गया। उन्नीस सौ सैंतालीस पहली बार लाल किले पर तिरंगा फहराया गया था। ये तस्वीर आप देख सकते हैं लाल किले की। लाल किले पर पहली बार 15 अगस्त को नहीं, बल्कि 16 अगस्त को उन्नीस सौ सैंतालीस को सुबह साढ़े आठ बजे प्रधानमंत्री नेहरू ने तिरंगा फहराया था। लाल किले पर सबसे ज़्यादा सत्रह बार जवाहरलाल नेहरू ने और सोलहवां बार इंदिरा गांधी ने ध्वजारोहण किया है। उन्नीस सौ अड़तालीस उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगली घटना 1948 की। देश की पहली स्टीम शिप लॉन्च हुई। कौन सी शिप लॉन्च हुई? देश की पहली स्टीम शिप लॉन्च हुई। ये इसकी तस्वीर है यहाँ। 1948 में देश की पहली स्टीम शिप लॉन्च हुई है। ये शिप विशाखापट्टनम के हिंदुस्तान शिपयार्ड में बनकर तैयार हुई। इसका नाम जल उषा रखा गया। 1948 की अगली घटना, लंदन ओलंपिक में भारतीय टीम ने ब्रिटेन को हराकर गोल्ड जीता। 1948 लंदन ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम ने ब्रिटेन को चार जीरो से हराकर गोल्ड मेडल जीता। यह आज़ादी के बाद भारत का पहला गोल्ड था। भारतीय हॉकी टीम का ये लगातार चौथा ओलंपिक गोल्ड मेडल था। 1948 की अगली घटना, हैदराबाद का सरेंडर। भारतीय फौज ने पाँच दिन के ऑपरेशन पोलो में की थी फतेह।
13 सितंबर 1948 को भारतीय सेना ने हैदराबाद पर हमला कर दिया और यह जो ऑपरेशन था इसका नाम था ऑपरेशन पोलो। 17 सितंबर की शाम को हैदराबाद की सेना ने हथियार डाल दिए। पाँच दिन चली कार्यवाही में तेरह सौ तिहत्तर रजाकार और हैदराबाद के 807 जवान मारे गए। भारतीय सेना के छियासठ जवान शहीद हुए। जब सरदार पटेल हैदराबाद पहुंचे तो निजाम उन्हें रिसीव करने एयरपोर्ट आए और यही तस्वीर आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये हैं सरदार पटेल। उन्नीस सौ उनचास अगली घटना, महिंद्रा एंड महिंद्रा ने बनाई देश की पहली जीप। ये है उसकी इमेज, देश की पहली जीप जो कि इस तरीके की थी। किसने बनाया था? महिंद्रा एंड महिंद्रा। उन्नीस सौ उनचास में महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी ने देश की पहली जीप बनाई। इसे असेंबल करने का काम उन्नीस सौ सैंतालीस से शुरू हुआ था, लेकिन प्रोडक्शन उन्नीस सौ उनचास में हुआ। इसका नाम इसका नाम है Willys C J three A jeep था, ये इसका नाम था। अगली घटना 1950 की, देश की पहली रिपब्लिक परेड राजपथ पर नहीं नेशनल स्टेडियम में हुई थी। ये इसकी उस टाइम की आप परेड की तस्वीर दे सकते हैं। 26 जनवरी 1950 को भारत को अपना संविधान मिला। पहली रिपब्लिक डे परेड राजपथ पर नहीं, दिल्ली के इरविन एम्पी थिएटर में निकाली गई थी। अब यहाँ ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम है। इंडोनेशियाई राष्ट्रपति सुकर्णो पहले मुख्य अतिथि थे। 1950 की अगली घटना पर आते हैं, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई। इसका पहले जो नाम था चैम्बर ऑफ प्रिंसेस था। 28 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट अस्तित्व में आया। संसद भवन के चैम्बर ऑफ प्रिंसेस में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की बेंच बैठी थी। पहले चीफ जस्टिस हीरालाल जे कान्या थे, जबकि पहली महिला चीफ जस्टिस बीवी फातिमा थी। अगली महत्वपूर्ण घटना उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार दिल्ली में एशियन गेम्स हुए। भारत ने इसमें इक्यावन मेडल जीते थे।
उन्नीस सौ इक्यावन में 4 से 11 मार्च के बीच नई दिल्ली में पहले एशियाई खेल हुए। इसमें 11 देशों के चार सौ नवासी खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। जापान ने सबसे ज़्यादा 24 स्वर्ण के साथ कुल 60 मेडल हासिल किए। भारत ने 15 स्वर्ण पदकों के साथ कुल इक्यावन मेडल जीतकर दूसरे नंबर पर रहा। उन्नीस सौ इक्यावन की अगली घटना, संसद ने पहली पंचवर्षीय योजना को मंजूरी दी। पीएम जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ इक्यावन में पहली पंचवर्षीय योजना संसद में पेश की। मकसद खेती का विकास करना था। इस योजना में ही भाखड़ा, हीराकुंड, दामोदर घाटी बांध जैसे प्रोजेक्ट शामिल थे इसमें। अब उन्नीस सौ इक्यावन के बाद महत्वपूर्ण जो घटना होती है, उन्नीस सौ बावन में आज़ाद भारत का पहला आम चुनाव, कांग्रेस ने जीती तीन सौ चौंसठ सीट। ये उस समय की अब इमेज देख रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यावन बावन में भारत का पहला लोकसभा चुनाव हुआ। उस वक्त 35 करोड़ की आबादी में पचासी प्रतिशत लोग अशिक्षित थे। इस चुनाव में कांग्रेस ने तीन सौ चौंसठ सीटें जीती। महिलाओं ने भी चुनाव में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। उन्नीस सौ तिरपन की घटना, टाटा की एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण हो गया। उन्नीस सौ तिरपन में एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण हुआ। जहांगीर रतन जी दादा भाई जे आर डी टाटा ने 1932 में इसकी स्थापना की थी। तब इसे टाटा एयरलाइंस कहा जाता था। इसमें सरकार की उनचास प्रतिशत, टाटा की 25 प्रतिशत और बाकी हिस्सा जो होता था जनता की हिस्सेदारी थी। उन्नीस सौ चौवन की घटना, देश का पहला atomic energy research centre Trombay बना। कहाँ बना था? ट्रॉम्बे में। उन्नीस सौ चौवन में भारत ने अपना पहला एटॉमिक एनर्जी सेंटर मुंबई के ट्रॉम्बे में शुरू किया। ये भारत के न्यूक्लियर प्रोग्राम की शुरुआत थी। बाद में इसका नाम भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर रख दिया गया। इस प्लांट को शुरू करने में सबसे बड़ा योगदान होमी जहांगीर भाभा का था।
1955 की घटना, आज़ाद भारत को पहला बैंक मिला। ये बैंक का लोगो। 1955 में देश को अपना पहला बैंक मिला। इसका नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रखा गया। पहले इसका नाम the Imperial Bank of India था। उस समय यह भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे पुराना और सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक था। 1956 में आईआईटी बॉम्बे की स्थापना नेहरू ने रखी बुनियाद। 1956 में भारत में आईआईटी बॉम्बे की स्थापना हुई। पीएम नेहरू ने इसकी बुनियाद रखी थी। हालांकि खड़गपुर आईआईटी को पहला आईआईटी कहा जाता था, लेकिन वह पहले वह इंजीनियरिंग कॉलेज था। इस समय भारत में 23 आईआईटी हैं। उन्नीस सौ सत्तावन दुनिया में जमीन पर बने सबसे लंबे डैम हीराकुंड की नींव रखी गई। उन्नीस सौ सत्तावन में दुनिया में जमीन पर बने सबसे लंबे डैम हीराकुंड की नींव रखी गई। यह डैम उड़ीसा में महानदी पर बना है। 13 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को पीएम नेहरू ने इसका उद्घाटन किया था। यह पहली पंचवर्षीय योजना के तहत बनाया गया था। उन्नीस सौ अंठावन मिल्खा सिंह ने टोक्यो एशियन गेम्स में पाकिस्तान के अब्दुल खालिक को हराया। उन्नीस सौ अंठावन में मिल्खा सिंह ने टोक्यो एशियन गेम्स में पाकिस्तान के अब्दुल खालिक को हराकर 200 मीटर की रेस में गोल्ड मेडल जीता। उस वक्त अब्दुल खालिक एशिया में सबसे तेज धावक थे। मिल्खा सिंह ने 21.6 सेकेंड में रेस पूरी की थी, जबकि अब्दुल खालिक ने 21.7 सेकेंड में रेस पूरी की। 1960 पहुंचते हैं। 1960 अब्दुल कलाम ने रॉकेट असेंबल किया, पहली नौकरी डीआरडीओ में की। 1960 में एपीजे अब्दुल कलाम ने देश का पहला साउंडिंग रॉकेट असेंबल किया, जिसका परीक्षण उन्नीस में केरल के थुम्बा में हुआ। यही भारत यहीं से भारत में स्पेस प्रोग्राम की शुरुआत हुई। 1960 में मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन करने के बाद कलाम ने बतौर साइंटिस्ट डीआरडीओ ज्वाइन किया था। उन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत ओवरक्राफ्ट बनाकर की थी। 1960 की अगली घटना, रामानाथन विंबलडन सिंगल्स के सेमीफाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय बने।
रामनाथन कृष्णन देश के पहले टेनिस खिलाड़ी बने जो 1960 विंबलडन के सिंगल्स के सेमीफाइनल तक पहुँचे। सेमीफाइनल्स में कृष्णन का सामना वर्ल्ड नंबर वन ऑस्ट्रेलिया के नील फ्रेजर से हुआ था और रामनाथ से ये ये मैच हार गए थे। 1961 की घटना, पहला विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत नौसेना में शामिल हुआ। ये इसकी पीके आईएनएस विक्रांत की। 1961 भारतीय नौसेना में पहला विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत शामिल हुआ। ये तब किसी एशियाई देश का पहला विमान वाहक पोत था। फिलहाल दुनिया में भारत के अलावा अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस और चीन के पास विमान वाहक पोत बनाने की क्षमता है। 1961 की अगली घटना, गोवा में 450 साल बाद पुर्तगालियों ने महज 36 घंटे में समर्पण किया था। 1961 में गोवा को पुर्तगालियों के कब्जे से मुक्त कराने के लिए भारतीय सेना ने ऑपरेशन विजय शुरू किया। करीब 450 साल तक शासन करने वाले पुर्तगालियों ने महज 36 घंटे में भारतीय सेना के सामने समर्पण कर दिया। अगली घटना उन्नीस सौ बासठ, भारत चीन युद्ध के दौरान लड़कियों को भी हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी गई। ये तस्वीर आप देख रहे हैं। उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध में इंदिरा गांधी ने अपनी ज्वेलरी नेशनल डिफेंस फंड में डोनेट की थी। लड़कियों को हथियार चलाने की ट्रेनिंग भी दी गई थी। असम राइफल्स के जवानों की पत्नियों ने अपने पतियों के हथियार उठाकर हमलावरों को कड़ा संदेश दिया। उन्नीस सौ तिरसठ घटना, लता मंगेशकर ने ऐ मेरे वतन के लोगों गाया तो नेहरू की आँखें हुई नम। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में हार के बाद लोगों का मनोबल बढ़ाने के लिए उन्नीस में 27 जनवरी को दिल्ली के नेशनल स्टेडियम में लता मंगेशकर ने ऐ मेरे वतन के लोगों गीत गाया। मंच पर प्रधानमंत्री नेहरू और राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन भी मौजूद थे। गीत सुनकर नेहरू भावुक हो गए थे। उन्नीस भारत ने टोक्यो ओलंपिक में पाकिस्तान को हराकर गोल्ड जीता।
2 नवंबर 1964 में भारत ने टोक्यो ओलंपिक में पाकिस्तान को 0-1 से हराकर ओलंपिक गोल्ड जीता। भारतीय टीम को चरणजीत सिंह ने लीड किया था। वतन वापसी पर राष्ट्रपति डॉक्टर राधाकृष्णन ने भारतीय टीम को राष्ट्रपति भवन में बुलाकर सम्मानित भी किया था। 1965 की घटना, युद्ध में पाकिस्तान के खिलाफ भारत की फतह। 1965 के युद्ध में पाकिस्तान बुरी तरह हार गया। पाकिस्तान के पास ताकतवर शर्मन टैंक थी। तस्वीर में एक तबाह शर्मन टैंक के साथ भारतीय सेना के अफसर नजर आ रहे हैं। इस युद्ध में अब्दुल हमीद ने पाकिस्तान के 9 टैंक तबाह किए थे, जिसके लिए उन्हें मरणोपरांत परमवीर चक्र दिया गया था। ये वो टैंक है। अगली घटना 1966 की जंग में हार के बाद पाकिस्तान ताशकंद समझौते को मजबूर हो गया था। 1965 की जंग में हार के बाद पाकिस्तान ताशकंद समझौते के लिए मजबूर हो गया। यह समझौता 10 जनवरी 1966 को मौजूदा उज्बेकिस्तान के ताशकंद शहर में हुआ था और तब से ये सोवियत संघ का हिस्सा था। एक दिन बाद ही यहीं पर शास्त्री का अचानक निधन भी हो गया था। 1966 की अगली घटना, इंदिरा गांधी देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। लाल बहादुर शास्त्री के निधन के बाद 19 जनवरी 1966 को इंदिरा गांधी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। वह देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। उन्नीस सौ उनसठ में वह कांग्रेस की पहली बार अध्यक्ष बनी। उन्नीस सौ चौंसठ में लाल बहादुर शास्त्री की कैबिनेट में मंत्री भी रही थी। उन्नीस सौ सड़सठ की घटना, पहली स्वदेशी रॉकेट रोहिणी 75 लॉन्च हुई। 20 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ में भारत ने अपना पहला रॉकेट रोहिणी 75 लॉन्च किया। इसे Thumba equatorial rocket launching station से लॉन्च किया गया। इसे साउंडिंग रॉकेट की रोहिणी सीरीज के तहत बनाया गया। चार साल पहले अमेरिका ने इसी तरह का अपना नाइक अपाचे रॉकेट लॉन्च किया था। नेक्स्ट महत्वपूर्ण घटना उन्नीस सौ सड़सठ में एम एस स्वामीनाथन ने ग्रीन रिवॉल्यूशन यानी कि हरित क्रांति की शुरुआत की। इससे अनाज में भारत आत्मनिर्भर बना। भारत को इसके बाद किसी दूसरे देश से अनाज नहीं मंगाना पड़ा। भारत दाल के उत्पादन में दुनिया में नंबर एक और धान में दूसरे नंबर पर है।
अगली घटना उन्नीस सौ उनहत्तर, इंडिया का अपना पहला स्पेस रिसर्च सेंटर इसरो बना। उन्नीस सौ उनहत्तर में इंडियन स्पेस रिसर्च सेंटर यानी इसरो की स्थापना हुई। तस्वीर अहमदाबाद में इसरो के पहले experiment satellite communication earth station की है। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये पीएम इंदिरा गाँधी विक्रम साराभाई के साथ पहुंची थी। पिछले पचास सालों में इसरो 101 स्पेसक्राफ्ट अंतरिक्ष में भेज चुका है। 1970 देश में श्वेत क्रांति यानी कि दुग्ध क्रांति की शुरुआत हुई। 13 जनवरी 1970 को देश में ऑपरेशन फ्लड यानी कि श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई। तस्वीर में बॉम्बे कुर्ला में डेयरी उद्घाटन करते तब के कृषि मंत्री जगजीवन राम हैं। उन्नीस सौ छियानवे तक चली इस क्रांति के दौरान भारत दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश बन गया है। उन्नीस सौ इकहत्तर पाकिस्तान के जनरल नियाजी ने अपनी पिस्तौल सरेंडर कर दी। 16 दिसंबर 1971 में बांग्लादेश युद्ध में पाकिस्तान ने 13 दिन के अंदर घुटने टेक दिए। पाकिस्तानी जनरल ए के नियाजी ने लेफ्टिनेंट जनरल जे एस अरोड़ा को अपनी पिस्तौल सौंपकर सरेंडर किया। उनके साथ तिरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों ने भी सरेंडर किया था। उन्नीस सौ बहत्तर किरण बेदी देश की पहली महिला आईपीएस अफसर बनी। उन्नीस सौ बहत्तर में किरण बेदी देश की पहली महिला आईपीएस अफसर बनी। 2007 में उन्होंने समय से पहले रिटायरमेंट लेकर राजनीति में एंट्री ली। बाद में पुदुचेरी की राज्यपाल भी वो रही। उन्नीस सौ तिहत्तर सैम मानेकशॉ फील्ड मार्शल के खिताब से नवाजे गए। उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में भारतीय फौज की अगुवाई करने वाले जनरल सैम मानेकशॉ को फील्ड मार्शल का खिताब दिया गया। यह भारतीय सेना में किसी व्यक्ति को दिया गया सर्वोच्च पद है। इसी साल उन्हें देश का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ भी बनाया गया। बाद में ये पोस्ट खत्म कर दी गई। उन्नीस सौ चौहत्तर पहला परमाणु परीक्षण, नाम ऑपरेशन स्माइल स्माइलिंग बुद्धा। 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण राजस्थान के पोखरण में किया। 18 मई को बुद्ध पूर्णिमा का दिन था, इसी वजह से ऑपरेशन का नाम स्माइलिंग बुद्धा रखा गया था। इस परीक्षण की अगुवाई एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन होमी सेठिया ने की थी।
1975 देश के पहले उपग्रह आर्यभट्ट का सफल परीक्षण। 19 अप्रैल 1975 को पहले स्वदेशी उपग्रह आर्यभट्ट को रूसी रॉकेट के जरिए कामयाबी से अंतरिक्ष में पहुंचाया गया। 360 किलोग्राम के इस उपग्रह का नाम प्राचीन भारत के खगोलविद आर्यभट्ट पर रखा गया था। इसरो ने बेंगलुरु के पीन्या में यह उपग्रह तैयार किया। उन्नीस सौ छिहत्तर परवीन बाबी टाइम मैगजीन के कवर पर छपने वाली पहली बॉलीवुड हीरोइन। ये थी उनकी तस्वीर। 1976 में अभिनेत्री परवीन बॉबी की तस्वीर टाइम मैगजीन ने कवर पर छापी। वह टाइम के कवर पर जगह पाने वाली पहली बॉलीवुड की पहली हीरोइन थी। अमिताभ बच्चन और बॉबी ने आठ फिल्मों में एक साथ काम किया। इनमें अमर अकबर एंथनी, दीवार, नमक, हलाल, शान जैसी सुपरहिट फिल्में शामिल हैं। अगली घटना 1977 तीन बार के FIFA world cup champion Pele पहली बार भारत में खेलने आए। 1977 में तीन बार के फीफा वर्ल्ड कप चैंपियन और ब्राज़ील के फुटबॉलर पेले पहली बार भारत आए। पेले यहाँ न्यूयॉर्क कॉस्मोस के लिए मोहन बगान के खिलाफ खेलने उतरे। मैच कोलकाता के ईडन गार्डन में हुआ। अस्सी हजार से ज़्यादा दर्शक पेले को देखने पहुंचे थे। उन्नीस सौ उन्यासी मदर टेरेसा को शांति का नोबेल प्राइज मिला था। उन्नीस सौ उनासी में मदर टेरेसा को मानवता की मदद के लिए काम करने के लिए नोबेल शांति पुरस्कार मिला। उनका जन्म 26 अगस्त 1910 को मैसेडोनिया के स्काप्चे में हुआ था। वे 18 साल की उम्र में सिस्टर्स ऑफ लोरेटो में शामिल हुई। उन्नीस सौ उनतीस में कोलकाता के लोरेटो कॉन्वेंट पहुंची। 1980 की घटना मारुति 800 कार भारत के मार्केट में लॉन्च हुई। 1980 में पहली बार मारुति 800 कार भारत के बाजार में आई। इसका पहला मॉडल 1975 में तैयार हुआ, लेकिन यह सिर्फ ट्रायल के लिए था। यह भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार है और इस मॉडल की करीब 27 लाख कार भारत में बिकी थी। अगली घटना 1980 की Prakash Padukone all India open badminton championship जीतने वाले पहले भारतीय। 23 मार्च 1980 प्रकाश पादुकोण दुनिया के सबसे पुराने बैडमिंटन टूर्नामेंट और ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बने। 24 साल के पादुकोण ने मेन सिंगल्स फाइनल में इंडोनेशिया के लिएम स्वी किंग को 15-3, 15-10 को हराकर ये जीत हासिल की थी।
उन्नीस सौ इक्यासी आईटी कंपनी इंफोसिस की पुणे में स्थापना हुई। उन्नीस सौ इक्यासी में इंफोसिस की पुणे में स्थापना हुई। दो हज़ार बीस में इंफोसिस देश की दूसरी सबसे बड़ी आईटी कंपनी बन गई। पहले नंबर पर टीसीएस है। इसकी स्थापना एन आर नारायण मूर्ति ने दस हजार रुपये से शुरू की थी। यह रुपये मूर्ति ने अपनी पत्नी सुधा मूर्ति से लिए थे। उन्नीस सौ बयासी दूरदर्शन ने पहली बार पंद्रह अगस्त को कलर शो पेश किया। उन्नीस सौ बयासी में दूरदर्शन ने पहली बार पंद्रह अगस्त को कलर लाइव टेलीकास्ट किया। इसके साथ ही देश में रंगीन टेलीविज़न शुरू हुआ। इसके बाद उन्नीस सौ बयासी का दिल्ली में हुए एशियन गेम्स भी दूरदर्शन ने रंगीन लाइव टेलीकास्ट किया। उन्नीस सौ तिरासी भारत ने पहली बार ओडीआई क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था। उन्नीस सौ तिरासी में इंडिया ने पहली बार तिरालीस रनों से वेस्ट इंडीज़ को हराकर क्रिकेट का ओडीआई वर्ल्ड कप जीता। एक सौ तिरासी रन का टारगेट वाली भारतीय टीम ने वेस्ट इंडीज़ को 140 रन पर ऑल आउट कर दिया था। भारत लौटने पर प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने खिलाड़ियों का स्वागत किया, जैसा आप इस तस्वीर में देख रहे हैं। उन्नीस सौ चौरासी पीटी उषा ने लॉस एंजलिस ओलंपिक में चौथी पोजीशन हासिल की। ये हैं पीटी उषा। आठ अगस्त उन्नीस सौ चौरासी PT Usha Los Angeles Olympic की 400 मीटर रेस में चौथी पोजीशन हासिल करने वाली पहली भारतीय बनी। रोम की क्रिस्टियाना कोजोगारू ने उन्हें एक सौ सेकेंड में मात दे देते हुए ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था। इसके बाद उन्हें उड़न परी भी कहा जाने लगा। उन्नीस सौ चौरासी राकेश शर्मा अंतरिक्ष में पहुंचने वाले पहले भारतीय बने। तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को वायुसेना के कैप्टन राकेश शर्मा अंतरिक्ष पहुंचने वाले पहले भारतीय बने। उनके साथ सोवियत संघ के दो एस्ट्रोनॉट्स भी थे। उस वक्त प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने जब उनसे पूछा वहां से हिंदुस्तान कैसा लग रहा, तो राकेश ने जवाब दिया, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तस्वीर मॉस्को स्थित ट्रेनिंग सेंटर की है। ये जो तस्वीर देख रहे हैं ये मॉस्को में जो ट्रेनिंग सेंटर है वहाँ की ये तस्वीर है। अगला महत्वपूर्ण घटना, भारत में पहली बार आईएसडी टेलीफोन सर्विस शुरू हुई उन्नीस सौ पचासी।
उन्नीस सौ पचासी में भारत में पहली बार इंटरनेशनल सब्सक्राइबर डायलिंग, जिसको कि शॉर्ट में आईएसडी कहा जा रहा है, यह सर्विस शुरू हुई। पहली फ़ोन कॉल दिल्ली और इटली के बीच हुई थी। भारत में सबसे पहले अठारह सौ इक्यासी में ओरिएंटल टेलीफोन कम लिमिटेड इंग्लैंड ने कोलकाता, मुंबई, चेन्नई और अहमदाबाद में टेलीफोन एक्सचेंज स्थापित किए थे। अगली घटना उन्नीस सौ छियासी, देश का सबसे popular television serial Ramayan release हुआ। टीवी पर रामायण सीरीज उन्नीस सौ सतासी में दूरदर्शन पर रिलीज हुई। रामानंद सागर इसके लेखक, निर्माता और निर्देशक थे। यह सीरीज वाल्मीकि रामायण और तुलसीदास रामचरितमानस पर आधारित है। ये इंडिया में अब तक का सबसे पॉपुलर और सबसे बड़ा शो है। उन्नीस सौ सतासी भारत ने पहली बार क्रिकेट वर्ल्ड कप होस्ट किया था। उन्नीस सौ सतासी में चौथे क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी भारत को मिली थी। कुछ मैच पाकिस्तान में हुए थे। ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को सात रनों से हराकर वर्ल्ड कप जीत लिया। पहली बार सारे मैच 50 ओवर के हुए। इससे पहले 60 ओवर के वनडे मैच होते थे। अगली घटना उन्नीस सौ अट्ठासी, छब्बीस साल बाद भारतीय प्रधानमंत्री चीन गए। साल उन्नीस सौ अट्ठासी चीन के बुलावे पर तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी उन्नीस सौ बासठ युद्ध के 26 साल बाद रिश्तों में आई खटास दूर करने के लिए बीजिंग पहुंचे थे। इस दौरे में दोनों पक्षों के बीच सभी क्षेत्रों में द्विपक्षीय संबंधों के विस्तार एवं विकास पर सहमति बनी थी। उन्नीस सौ नवासी देश की पहली मिसाइल अग्नि वन का सफल टेस्ट। 22 मई उन्नीस सौ नवासी को देश की पहली मिसाइल अग्नि वन का चांदीपुर रेंज से सफल टेस्ट हुआ। यह 1000 किलो के न्यूक्लियर वॉर कैरी कर सकती है। इसे ट्रेन और रोड के जरिए एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। मारक क्षमता 700 से 1000 किलोमीटर है। उन्नीस सौ बयानवे सत्यजीत रे पहली भारतीय बने जिन्हें ऑस्कर मिला। ये है सत्यजीत रे। उन्नीस सौ बयानवे में सत्यजीत रे पहले भारतीय बने जिन्हें ऑस्कर अवार्ड मिला। उन्हें Academy of Motion Picture Arts and Sciences की तरफ से लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए मानद ऑस्कर दिया गया। 2 मई 1921 जन्मे सत्यजीत रे ने 23 अप्रैल उन्नीस सौ बयानवे को अंतिम सांस ली।
उन्नीस सौ तिरानवे की घटना, पंजाब में आतंकवाद सबसे निचले स्तर पर पहुंचा। कंवरपाल सिंह गिल नब्बे के दशक में पंजाब के डीजीपी बने। एक साल के भीतर पंजाब में आतंकवादियों की संख्या 1500 से घटकर 50 हो गई। पंजाब में अलगाववादी को कुचलने का श्रेय गिल को ही मिला। वे देश भर में सुपर कॉप नाम से फेमस हो गए। उन्नीस सौ चौरानवे में ऐश्वर्या राय ने मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था। मिस इंडिया के आखिरी राउंड में ऐश्वर्या से पूछा गया, पति की खूबियों के लिए आप द बोल्ड के रिच फॉरेस्टर और सांता बारबारा के मैसन कॉपवेल में से किस किरदार को चुनेंगी? ऐश ने जवाब दिया, मैसन कॉपवेल। उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन और ऐश्वर्या राय दोनों ने ही मिस इंडिया पैगमेंट में हिस्सा लिया था। सुष्मिता सेन ने ताज हासिल किया था। उन्नीस सौ चौरानवे में ही वो मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में पहुंची। सुष्मिता ने पहली बार भारत की ओर से मिस यूनिवर्स का ताज अपने नाम किया था। उन्नीस सौ पंचानवे की घटना, विदेश संचार निगम लिमिटेड ने पहली बार इंडिया में इंटरनेट लॉन्च किया। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को विदेश संचार निगम लिमिटेड ने पहली बार देश में इंटरनेशनल लॉन्च किया, इंटरनेट लॉन्च किया। नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे में सरकार ने निजी ऑपरेटरों द्वारा इंटरनेट सेवाओं को उपलब्ध कराने के लिए निजी कंपनियों को काम दिया। उन्नीस सौ संतानवे कल्पना चावला स्पेस में जाने वाली पहली भारतीय बनी। उन्नीस सौ संतानवे में कल्पना चावला स्पेस में जाने वाली पहली भारतीय महिला बनी। 19 नवंबर उन्नीस सौ संतानवे को कोलंबिया स्पेस शटल के जरिए चावला का पहला अंतरिक्ष मिशन शुरू हुआ था। वो दूसरी बार 2003 में दूसरी, दूसरी बार स्पेस में गई थी। लौटते वक्त स्पेस शटल दुर्घटनाग्रस्त हो गई। उन्नीस सौ अंठानवे की अगली घटना, भारत ने, भारत ने पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था। ये उसकी पिक्चर आप देख रहे हैं। 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को भारत ने राजस्थान के पोखरण में तीन परमाणु परीक्षण किए। भारत ने इसे ऑपरेशन शक्ति नाम दिया था। उसके बाद 13 मई को दो और न्यूक्लियर टेस्ट हुए। इन परीक्षणों का नेतृत्व पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने किया था। अगली घटना 1999 कारगिल वॉर में भारत की फतेह।
भारत ने 1999 के कारगिल वॉर में पाकिस्तान को करारी शिकस्त दी थी। भारतीय फौज ने इसे ऑपरेशन विजय नाम दिया था। युद्ध में कैप्टन विक्रम बत्रा ने पाँच दुश्मन सैनिकों को पॉइंट ब्लैक रेंज में मार गिरा था। इसके लिए उन्हें मरणोपरांत परमवीर चक्र मिला। सन 2000 कर्णम मल्लेश्वरी ओलंपिक में मेडल लाने वाली पहली महिला बनी। सिडनी ओलंपिक में 19 सितंबर सन 2000 को उनहत्तर किलो की वेट लिफ्टिंग कैटेगरी में कर्णम मल्लेश्वरी ने कांस्य पदक जीता था। ऐसा करने वाली वो पहली भारतीय महिला बनी। 240 केजी में उन्होंने स्नैच कैटेगरी में 110 केजी और क्लीन एंड जर्क में 130 केजी का भार उठाया। 2001 लता मंगेशकर को भारत रत्न दिया गया। 21 मार्च 2001 को लता मंगेशकर को भारत रत्न मिला। लता को उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ नब्बे में राष्ट्रीय पुरस्कार, छह बार फिल्म फेयर पुरस्कार और उन्नीस सौ नवासी में दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था। बयानबे साल की उम्र में स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने दुनिया को अलविदा कह दिया। 2007 पहली टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत के नाम। भारतीय क्रिकेट टीम ने महेंद्र सिंह धोनी की अगुवाई में 2007 में पहली टी ट्वेंटी वर्ल्ड जीतकर इतिहास रच दिया। भारत ने पाकिस्तान को फाइनल में पाँच रन से मात दी थी। भारत के पाँच विकेट पर एक सौ सत्तावन रन के जवाब में पाकिस्तान की टीम 19.4 ओवर में एक सौ बावन रन ही बना सकी थी। 2008 भारत ने पहले अंतरिक्ष यान को चाँद पर भेजा, झंडा वाला चौथा देश बना। 22 अक्टूबर 2008 को भारत ने अपने पहले चंद्र मिशन चंद्रयान वन का सफल प्रक्षेपण किया। यह अभियान मानव रहित था। इसे पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल की मदद से सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपित किया गया। भारत चंद्रमा पर अपना झंडा लगाने वाला चौथा देश बन गया। 2008 की अगली घटना, ओलंपिक में व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में भारत ने पहला गोल्ड जीता। 2008 में अभिनव बिंद्रा ने भारत को व्यक्तिगत स्पर्धा में पहला ओलंपिक गोल्ड दिलाया था। बीजिंग ओलंपिक में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल्स इवेंट में अभिनव ने अंतिम शॉट में 10.8 के स्कोर के साथ गोल्ड मेडल अपने नाम किया। तब भारत ने दो कांस्य भी अपने नाम किए थे। अगली घटना 2009 देश को स्वदेशी सबमरीन अरिहंत मिली। 2009 में भारत ने पहली स्वदेशी पनडुब्बी को लॉन्च किया। इसका नाम आईएनएस विक्रांत रखा गया। आईएनएस अरिहंत स्वदेशी तरीके से विकसित पहली परमाणु पनडुब्बी है। इसकी तैयारी 1970 के दशक में ही शुरू की गई थी। ऐसा करने वाला भारत छठा देश बन गया था।
2009 जय हो के लिए गुलजार और रहमान को ऑस्कर मिला। 2009 में भारतीय संगीतकार ए आर रहमान को फिल्म स्लम डॉग मिलेनियर के लिए सर्वश्रेष्ठ संगीतकार का ऑस्कर अवार्ड मिला। ऑस्कर में स्लम डॉग फिल्म ने आठ अवार्ड जीतकर इतिहास रच दिया। अगली फिल्म स्लम डॉग मिलेनियर में जय हो सॉन्ग के लिए गीतकार गुलजार को ऑस्कर अवार्ड सम्मानित किया गया। हालांकि ऑस्कर सेरेमनी में वह शामिल नहीं हुए, जिसकी वजह से इस अवार्ड को उन्हीं उनकी फिल्म टीम ने ले लिया। 2010 इंडिया ने पहली बार दिल्ली कॉमनवेल्थ गेम्स में 100 पदक जीते। 2010 में भारत में पहली बार दिल्ली में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए। भारत ने इसमें रिकॉर्ड 101 मेडल के साथ दूसरा स्थान हासिल किया था। इनमें 38 गोल्ड, 27 सिल्वर और 36 ब्रॉन्ज मेडल थे। यह पहली बार था जब कॉमनवेल्थ के इस इवेंट में भारत को पदक हासिल हुआ था। नेक्स्ट 2011 दूसरी बार इंडिया ने क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता। यह है उस पिक्चर आप देख सकते हैं। 2 अप्रैल 2011 को टीम इंडिया ने मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में श्रीलंका को 6 विकेट से हराकर 28 साल बाद दूसरी बार वनडे वर्ल्ड कप जीत जीता। इससे पहले उन्नीस सौ तिरासी में हमें ताज मिला था। युवराज सिंह को मैन ऑफ द सीरीज और धोनी को मैन ऑफ द मैच मिला। 2012 देश को पहली इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल मिली, 5500 से 8000 किलोमीटर मानक रेंज की। ये उसकी इमेज है। 19 अप्रैल 2012 को देश को पहली इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल अग्नि पाँच मिली। इसकी मारक क्षमता 5500 से 8000 किलोमीटर तक है, मतलब पूरा चीन इसकी जेद में है। इसका परीक्षण ओडिशा के व्हीलर आइसलैंड से किया गया। अगली घटना 2013 मंगल पर यान भेजने वाला एशिया का पहला और दुनिया का चौथा देश। यह इसकी इमेज। 2013 में मंगल पर अंतरिक्ष यान भेजने वाला भारत एशिया का पहला देश बन गया। इसरो ये कामयाबी हासिल करने वाली दुनिया की चौथी स्पेस एजेंसी बन गई। टाइम मैगजीन ने मंगलयान को 2014 के सर्वश्रेष्ठ आविष्कारों में शामिल किया था।
2015 दुनिया ने पहला योग दिवस मनाया। 11 दिसंबर 2014 को यूएन ने 21 जून को इंटरनेशनल योग डे मनाने की घोषणा की। इसके बाद 2015 में पहली बार 21 जून को योग दिवस मनाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने करीब पैंतीस हजार लोगों के साथ योग किया। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने इसका उद्घाटन किया था। 2016 भारत का पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक। अट्ठाईस उनतीस सितंबर 2016 की रात को भारतीय सेना की स्पेशल फोर्स ने एलओसी पार कर पीओके में सर्जिकल स्ट्राइक की। इस हमले में भारतीय सेना ने आतंकवादियों के छह लॉन्च पैड को तबाह कर दिया। 45 आतंकी मारे गए थे। यह स्ट्राइक उरी अटैक का बदला लेने के लिए की गई थी। 15 फरवरी 2017 को इसरो ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। इसरो ने एक अंतरिक्ष अभियान में एक साथ 104 सैटेलाइट लॉन्च किए। इससे पहले सिंगल मिशन में सबसे ज़्यादा सैटेलाइट लॉन्च करने का रिकॉर्ड रूस के नाम था, जिसने 2014 में सैंतीस सैटेलाइट लॉन्च किया था। 2018 स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति। 2018 में दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बना बनकर तैयार हो गई। सरदार पटेल की इस प्रतिमा की कुल ऊंचाई एक सौ बयासी मीटर है, जबकि आधार सहित इसकी कुल ऊंचाई 240 मीटर है। यह प्रतिमा अमेरिका की स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी से भी ऊंची है। 2021 नीरज के जेवलिन थ्रो में भारत को पहला गोल्ड दिलाकर इतिहास बनाया। नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के लिए जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता। एथलेटिक्स में 100 साल में यह भारत का पहला गोल्ड मेडल था। नीरज ने सत्तासी दशमलव जीरो तीन मीटर दूर भाला फेंककर यह कामयाबी हासिल की।